नमस्कार Times News Silvassa में आपका स्वागत है। सिलवासा के मसाट गांव में एक घर से विवाहिता फांसी पर लटकी हुई मिली। इसकी सूचना मिलते ही दादरा नगर हवेली पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शव को कब्जे में लिया और यह आत्महत्या है या हत्या, इसकी जांच शुरू कर दी। वहीं पीहर पक्ष ने बेटी की हत्या का आरोप लगाया है। सिलवासा के मसाट स्थित साई नगर सोसाइटी के जे टावर के 808 नंबर फ्लैट में रहने वाली 29 वर्षीय विवाहिता सुप्रिया रानी मूल रूप से बनारस, यूपी की रहने वाली थी। वह अपने पति रितेश सिंह और दो बच्चों के साथ रहती थी। सुप्रिया के पति के अनुसार वह हमेशा झगड़ा करती रहती थी और बिना किसी कारण बच्चों को भी मारती थी। घटना के समय सुप्रिया घर में अकेली थी। शुक्रवार रात 10 बजे जब पति बाहर से घर पहुंचा तो दरवाजा अंदर से बंद था। कई बार आवाज देने पर भी दरवाजा न खोलने पर उसने दूसरी चाबी से दरवाजा खोला और अंदर जाकर देखा तो सुप्रिया पंखे से ओढ़नी बांधकर लटकी हुई मिली। तुरंत ही उसे नीचे उतारा गया और आसपास के लोगों को बुलाकर चेक किया गया, जिससे ऐसा लगा कि उसकी सांसें चल रही थीं। तुरंत 108 एम्बुलेंस बुलाकर उसे अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। घटना की सूचना मिलने पर सिलवासा पुलिस ने सोसाइटी और परिवार के सदस्यों से पूछताछ की। फिलहाल पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और विवाहिता की मौत के पीछे के कारणों का पता लगाने के लिए पोस्टमार्टम रिपोर्ट का इंतजार कर रही है। रिपोर्ट आने के बाद ही पूरी सच्चाई सामने आएगी। फिलहाल पुलिस कॉल डिटेल्स जुटाकर पीहर पक्ष और मृतक महिला के पड़ोसियों के बयान ले रही है। सुप्रिया के पीहर पक्ष के सदस्यों ने ससुराल वालों पर आरोप लगाया है कि उनकी बेटी की हत्या की गई है।